नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Industrial Solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आप सभी के सामने एक नई PLC की वीडियो के साथ। और जो फ्रेंड आज की वीडियो होने वाली है PLC की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है, बिकॉज आज हम बात करने वाले हैं PLC के अंदर Sourcing and Sinking Concept के लॉजिक के बारे में। फ्रेंड्स, ये PLC पॉइंट ऑफ व्यू से ही केवल इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहे आपका इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू या फिर जो आपकी फील्ड डिवाइसेस होती हैं उनके आउटपुट किस तरह से सेलेक्ट किए जाते हैं PLC के लिए, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के माध्यम से फ्रेंड आपको क्या-क्या चीज़ क्लियर होने वाली है आज। सबसे पहले हम जानेंगे what is sourcing and sinking concept in PLC, sink source के कनेक्शंस कैसे किए जाते हैं PLC के अंदर, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपकी जो आउटपुट डिवाइसेस हैं, फील्ड डिवाइसेस, कौन सी फील्ड डिवाइसेस का आउटपुट क्या होगा, जैसे कि सेंसर हो गया, वो भी हम पता करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और डायरेक्टली हम वीडियो के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। फ्रेंड, जो भी PLC होती है ना, जो मैंने अभी ये PLC आप देख रहे हैं, ये मित्सुबिशी की एफएक्स सीरीज का जो PLC होती है उसका ओवरव्यू ले लिया है, टॉप व्यू। चाहे आप एलन ब्रैडली की बात कर लीजिए या कोई सी भी PLC, उन सभी के ऊपर एक एसएस टर्मिनल होता है। ये आप देख पा रहे हैं एसएस टर्मिनल। जो ये एसएस टर्मिनल होता है फ्रेंड, ये बेसिकली कॉमन टर्मिनल होता है। या तो आप इस पर जीरो वोल्ट दे सकते हैं या फिर आप इस पर ट्वेंटी फोर वोल्ट दे सकते हैं। एसएस टर्मिनल पर जीरो या फिर ट्वेंटी फोर वोल्ट। अब इसी के ऊपर डिपेंड करता है फ्रेंड, इसी एसएस टर्मिनल के ऊपर जो आपकी फील्ड डिवाइसेज होंगी, जैसे कि आपका सेंसर है, क्या है, फील्ड डिवाइस है, उसका आउटपुट क्या होगा वो किस पे डिपेंड करेगा, ये इस एसएस टर्मिनल के ऊपर। तो चलिए फ्रेंड, हम एक केस बना लेते हैं। सबसे पहला केस फर्स्ट, यहां मैं लिखते जाता हूं, केस नंबर वन। इस केस में हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा एसएस टर्मिनल है ना फ्रेंड्स, इसको हम देंगे 24 वोल्ट। ठीक है। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ पे ड्रॉ भी करता रहता हूं। ये हमारा एसएस टर्मिनल है और ये मैंने इसको 24 वोल्ट दे दिया। ठीक है, एसएस पे क्या आ रहा है, 24 वोल्ट। अब इनपुट के साथ भी हम इसकी कनेक्शंस कर देते हैं। मान लीजिए इस तरह से हमने इनपुट के साथ इसके कनेक्शन कर दिए। फ्रेंड, अब क्लियरली हम देख पा रहे हैं जो हमने क्या दिया है, एसएस टर्मिनल के ऊपर 24 वोल्ट्स हमने दिया हुआ है, जो केस फर्स्ट हमने लिया हुआ है। मतलब जो इनपुट सेक्शन है उसका जो कॉमन टर्मिनल है एसएस, उस पर हमने 24 वोल्ट दे दिया है। अब इनपुट सेक्शन की बिट कब एक्टिव होगी, जब हमें 0 वोल्ट मिलेगा, मतलब जो हमारी ये फील्ड डिवाइसेस से आउटपुट आ रहा होगा, अगर वो 0 वोल्ट मिलेगा तो हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि 24 यहाँ से मिल गया, PLC में हमने दिया हुआ है, और फील्ड डिवाइसेस से आउटपुट से हमें 0 मिल गया, आपका सर्किट कंप्लीट हो जाएगा। इसका मतलब जो आपकी फील्ड डिवाइसेस होंगी वो कौन सी होगी, वो आपकी एनपीएन होंगी।
एनपीएन क्यों होंगी फ्रेंड्स केस फर्स्ट में? क्योंकि एनपीएन का आउटपुट क्या होता है, जीरो वोल्ट। क्लियर हो गया फ्रेंड, सेंसर का जो आउटपुट मैं बता रहा हूँ, फील्ड डिवाइसेस का आउटपुट का कॉन्सेप्ट। केस नंबर टू ले लीजिए। केस नंबर टू में हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा Source and Sink टर्मिनल है, अब वो भी दूसरा भी देखना पड़ेगा ना फ्रेंड, उस पर हम जीरो वोल्ट देते हैं। तो चलिए जीरो वोल्ट भी हम दे देते हैं। एक और इमेज मैंने ले ली है, वही टॉप व्यू उसका। इस बार हम इस पर क्या करने वाले हैं, जीरो वोल्ट देने वाले हैं। जीरो वोल्ट के लिए क्या करना है, कुछ नहीं, ये मैंने जीरो वोल्ट दे दिया, ठीक है ना। और ये आपने इसका इनपुट्स को भी हमने कनेक्शन हमने कर दिए हैं। तो इसमें क्लियरली विजिबल है जो एस एस टर्मिनल है, कॉमन टर्मिनल है, इनपुट सेक्शन का जीरो वोल्ट दिया हुआ है। तो सर्किट कब कंप्लीट होगा, जो हमारी जब फील्ड डिवाइसेस से उनका आउटपुट कितना होगा, ट्वेंटी फोर वोल्ट आएगा। तो ट्वेंटी फोर वोल्ट किस कंडीशन में आता है फ्रेंड, अब केस पे चलते हैं। ट्वेंटी फोर वोल्ट आता है, उसके लिए हम यूज करेंगे पीएनपी सेंसर, क्योंकि पीएनपी सेंसर का आउटपुट क्या होता है, ट्वेंटी फोर वोल्ट। तो ये सेंसर का आउटपुट वाला कॉन्सेप्ट हमारा क्लियर हो चुका है फ्रेंड्स, कि जब भी हम अगर चौबीस वोल्ट देंगे, आपने अगर ऐसा कंडीशन आ जाती है कि आपको पता नहीं चल रहा है कौन सा सेंसर आपके मशीन के ऊपर यूज हुआ है, तो आप डायरेक्टली अपनी मास्टर PLC पे जाइए। मैं पॉइंट बता रहा हूँ मास्टर PLC, स्लेव PLC नहीं बोल रहा हूँ। उस मास्टर PLC के कॉमन टर्मिनल को चेक कीजिए, अगर वहाँ पे चौबीस वोल्ट की सप्लाई आ रही है <clears throat> तो आप सीधे समझ जाइए आपके जो सेंसर्स होंगे वो एनपीएन टाइप सेंसर्स होंगे, क्योंकि हमें फील्ड से जीरो वोल्ट की रिक्वायरमेंट है। और अगर एसएस टर्मिनल पे जीरो वोल्ट है तो आपके जो सेंसर्स होंगे वो पीएनपी टाइप होंगे, क्योंकि हमें चौबीस वोल्ट की जरूरत है और पीएनपी सेंसर्स का आउटपुट कितना होता है, चौबीस वोल्ट। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट हमारे क्लियर हो गए हैं, एक तो Sink Source कनेक्शन और दूसरा हमारा सेंसर्स के आउटपुट किस पे डिपेंड कर रहे हैं, सोर्स और Sink पे, जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था। अब हम चलते हैं what is sourcing and sinking. इसको समझने से पहले मैं करंट की आपको थोड़ा डेफिनेशन बताता हूं कि करंट कैसे फ्लो होता है। फ्रेंड्स, करंट फ्लो होता है हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ, मतलब जो भी पोटेंशियल हाई होगा उससे हमारा करंट फ्लो करेगा लो की तरफ। अब पहले वाला केस चलते हैं फ्रेंड, हम जो फर्स्ट केस था, इस केस में क्या हो रहा है, हमने PLC को कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी फोर वोल्ट। मतलब जो करंट कैसे फ्लो करेगा, इस तरह से, यहां पे जीरो है, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो कर रहा है, मतलब current will flow from PLC to field devices. ये देखिए PLC से फील्ड डिवाइसेस की तरफ फ्लो कर रहा है। इसका मतलब हाई पोटेंशियल क्या हो गया, PLC, तो PLC क्या हो जाएगी आपकी सोर्सिंग। जो केस फर्स्ट है, केस फर्स्ट उसमें PLC क्या हो जाएगी आपकी सोर्सिंग की तरह एक्ट करेगी, बिकॉज करंट वहां से फ्लो हो रहा है। और करंट किस तरफ जा रहा है, किस डायरेक्शन में, फील्ड डिवाइसेस की तरफ। तो फील्ड डिवाइसेस कैसे हो जाएंगे केस फर्स्ट में, फील्ड डिवाइसेस वो एक्ट करेंगे सिंकिंग की तरफ, सिंकिंग। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप केस, केस नंबर टू देख लीजिए। केस टू में क्या हो रहा है फ्रेंड, केस टू हमसे कह रहा है कि हमने एस एस टर्मिनल को दिया हुआ है जीरो वोल्ट, तो जीरो वोल्ट दिया हुआ है, इसका मतलब जो डायरेक्शन हो जाएगी अब वो किस तरह से हो जाएगी, ये जीरो है, यहां से चौबीस वोल्ट आ रहा है तो डायरेक्शन इस तरह से हो जाएगी। इस कंडीशन में क्या हो रहा है, जो फील्ड डिवाइसेज हैं वो कैसे एक्ट करेंगी, सोर्सिंग की तरह, और PLC Sinking की तरह। क्यों? क्योंकि वहां से करंट सिंक हो रहा है। तो जो केस नंबर टू है उसमें PLC कैसे एक्ट करेगी, सिंकिंग की तरह। देख लीजिए, दोबारा दिखाता हूं मैं क्यों सिंकिंग की तरह एक्ट कर रही है, क्योंकि करंट वहां से सिंक हो रहा है। और जो फील्ड डिवाइसेस, फील्ड डिवाइसेस कैसे एक्ट करेंगे, सोर्सिंग की तरह। इससे एक चीज और क्लियर होगी फ्रेंड, हमेशा ये अब इन्वर्सली प्रोपोर्शनल रहते हैं। अगर आपकी PLC सोर्सिंग की तरह यूज हो रही है तो फील्ड डिवाइसेस हमेशा सिंकिंग रहेंगी, और अगर PLC Sinking है तो फील्ड डिवाइसेस आपकी सोर्सिंग की तरह एक्ट करेंगी, क्योंकि करंट एक जगह से फ्लो होगा दूसरी जगह जा रहा है, high potential to low potential. ये होता है फ्रेंड आपका sourcing and sinking concept. Easy way में मैंने आपको समझा दिया है what is sourcing and sinking, साथ में सिंकिंग Source कनेक्शंस कैसे किए जाते हैं और फील्ड डिवाइसेस का आउटपुट कैसे सेलेक्ट किया जाता है। इसके बाद भी फ्रेंड्स अगर आपको कोई डाउट बचता है इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड तो जरूर क्लियर कर लीजिए फ्रेंड, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है PLC का। मैं जरूर आपका इसके डाउट्स क्लियर करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.